नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bhojpuri recipe यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे प्रसाद के लिए ठेकुआ, जो कि छठ के अवसर पे हमारे UP बिहार में बहुत ही ज़रूरी होता है बनाना। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें थोड़ी सी सौंफ डाल देनी है और यहाँ पर थोड़े से नारियल के टुकड़े हैं और यहाँ पर छोटी इलायची कूट के मैंने डाला है और दो चम्मच के करीब इसमें देसी घी डाल देना है। और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल किया है। तो मीठा आप अपने पसंद के अनुसार रखिए। वैसे तो ये प्रसाद के लिए जो ठेकुआ बनता है उसमें गुड़ का इस्तेमाल होता है, पर आप चीनी से भी बना सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर कड़ा आटा लगा लेना है और इसमें से छोटी-छोटी लोइयां तोड़कर निकाल लेनी है। और अगर आपके पास सांचा हो तो इसे सांचा से बनाइए, काफ़ी खूबसूरत लगेंगे। नहीं सांचा है तो कोई बात नहीं, चम्मच से बनाइए, बन जाएगी डिज़ाइन। और इस तरह से बनने के बाद इसे तल लेना है। अगर प्रसाद के लिए बना रहे हैं तो घी में तलिए और अगर प्रसाद के लिए नहीं है तो रिफाइंड तेल में भी आप तल सकते हैं। घी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। प्रसाद के लिए जो ठेकुआ बनता है UP बिहार में वो घी में ही बनता है, तो काफ़ी टेस्टी लगता है। और सारे ठेकुआ को मीडियम फ्लेम पर सुनहरा कर लेना है और जब ये हल्के से सुनहरे हो जाएंगे तो सिक जाते हैं। सिकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन काफ़ी टेस्टी, खस्ता और कुरकुरे बन के तैयार होते हैं। जब ये ठेकुआ गर्म होते हैं तो थोड़े से नरम होते हैं, लेकिन जैसे ही ठंडे होते हैं तो बिल्कुल खस्ता और कुरकुरे बन के तैयार हो जाते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।